अधिर्ई तों नमस्कार दोस्तो मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आपसब आपके अपने ही चैनल इनवेस्ट फॉर वेल्थ में दोस्तो आप सबको पता होगा कि हमारे चैनल पर टेक्निकल एनलेसिस का फ्री कोर्स मैं रन कर रहो हूं यहाँ पे आप सबको हम technical analysis यहाँ पे मैं सिखा रहा हूँ तो पिछे दो parts हमारा channel is new है तो पिछले दो parts हमने upload कर दिया है कि technical analysis क्या है और technical analysis में जो main चीजे आती है candles या फिर chart patterns क्या आएं कैसी है सारा कुछ हमने दूसरे वीडियो में share कर दिया है तो आज हम जो अपना पहले pattern पे जाएंगे और पहले pattern को discuss करेंगे pattern का नाम है maru boju maru boju candles को हम समझेंगे कि maru boju candles क्या है इस पे कैसे काम कर क्या profit बना सकते हो किस तरह से काम करना है क्या इसमें stop loss लगाना है क्या इसमें target लगाना है तो कहीं मच जाएगा पूरे वीडियो को watch किजिएगा बहुत कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है इस वीडियो में तो maru boju candles जानने से पहले से पहले मैं ये request कर लेता हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो कर लिजिए और bell icon को भी press कर लिजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का notification आपको मिलता रहे होप करता हूँ अपने channel को subscribe कर लिया है तो चलिए समझते हैं maru boju candles को maru boju candles कुछ इस तरह हैं सामने आप pic में देख पा रहे हो तो मैं इसको थोड़ा सा साइड में कर देता हूँ तो मारू boju candles के दो तरह के होते हैं अगर मैं यहां पर आपको दिखाऊं लाइन ड्रॉ करके तो यह दिखिए एक है maru boju bullish और एक है maru boju bearish पहले क्या होता था candles के जो color होते थे वह green candle जो अभी है वह white होता था और जो red candle है वह black होता था तो पहले इसको maru boju white और maru boju black भी कहा करते थे लेकिन अभी आज इस तरह से अपडेट हो रहे है candles के रंग चेंज हुए है तो bullish candle जो है bullish market उपर जाएगा वह दरसाता है और bearish market नीचे जाएगा वह दरसाता है तो एक चार्ट अगर हम लगाएंगे उस चार्ट में हम कैसे पहचानेंगे कि जो सामने candles बन रहे हैं इनमें से कौन से maru boju candles हैं तो देखें यहां पे maru boju का main नाम है इसलिए पड़ रहा है क्योंकि इसमें कोई आपको नीचे shadow नहीं दिखेगी पूरा का पूरा एक candle form होगा एक body fam होगा जैसे कि अप पिछले वीडियो से अगर आप नहीं देखे हो तो देख लो जाकि उसमें मैंने बता रखा है कि कौन से किसे candle में किसे body कहते है किसे shadow कहते है टोटल बता रखा है तो इस तरह का एक candle form होता है यहां पे draw देखिए आप मैं कर रहा हूँ यहां पर मैं discuss कर लेता हूँ थोड़ा सा तो यह line और यह line समझ लीजिए एक candle यहां पर open हुआ इस side open होता है और इस side हमें सब close होता है कहीं भी हो सकता है इस side close होता है इस side open होता है यहां पर अगर open हुआ और यह market यह से चलता रहा चलता रहा चलता रहा यहां पर तो बीच में जो red या green candle form हुआ है जो मारू बेजु केंडल है इसमें आप कहीं भी कोई सैडो नहीं दिखेगा, पूरा का पूरा बॉडी दिखेगा, समझ लीजिये, हम देखते हैं कि यहां पे एक केंडल ओपन होता है, ठीक है, जैसे एक अपन से एक बार भी उस रेट से नीचे नहीं है, यानि ओपन और लो लो सेम है कई बार हम देखते हैं आपने मार्केट में मार्केट उपन होता है यह मतलब जो ओपन होगा और जो लो गलो सेम होगा कोई भी शेड़ो फर्म नहीं होता है वो से हम मारू बोजू candle कहते हैं यह बहुत ज़्यादा प्रसिद टक्नीक है मतलब टेक्निकल एनालेसिस में अगर हम देखें तो काफी ज़्यादा है और काफी एनालेसिस इसको यूज करते हैं दोस्तों समझ लीजिए आपको कहीं आप एक चार्ट बन रहा है और वहाँ पर आपको मारू बोजू बुलिश केंडल या बीरिश केंडल मिल जाता है तो हमें इसमें काम कैसे करना है में पॉइंट यह हम तो कैंडल पैचानना सिख गए अगर कोई कैंडल देखिए आप टेक्निकल चीजे अगर समझेंगे cat chart तो कोई भी देख लेता है लेकिन हमें trend pattern समझना होता है कौन सा pattern बना है बहुत सारे pattern है हम इस channel पर सारे patterns discuss करेंगे तो एक एक वीडियो हम सारे patterns के उपर बनाएंगे और मैं कोशिश करूँगा आज मैं 2-3 वीडियो upload कर दूँ patterns के उपर तो अब मैं आज 2-3 वीडियो upload करूँगा और कोशिश करूँगा रोज ही मैं उस technical course में वीडियोस add करूँ आप लोगों को सिखाने के लिए तो आप यहाँ पर देख पा रहा हूँ अब हमने यहाँ पर काम कैसे करना है मारूबोजू यहाँ पर हमें दिग गया मारूबोजू candle form हो गया अब देखिए अगर हमें bullish मारूबोजू candle मिलता है यहाँ ग्रीन मारूबोजू candle मिलता है तो हमें यहाँ पर open हुआ ठीक है यहाँ पर close हुआ जहाँ पर candle close होता है ठीक वहीं पर हमें buying बना लेनी है अब आप यह सोच रहोगे कि candle कितने minute का लगाना है है न चार्ट कितने minute का लगाना है देखिए वैसे तो आप 15 minute के चार्ट पे 15 minute के time frame पे reliability बढ़ियां होती है इसकी लेकिन अगर जितना लंबा जाता है मारूबोजी उतना ज्यादा effective हो जाता है अगर एक घंटे के चार्ट पे आप कर रहे हो लेकिन आप देखो एक घंटे के करना चार्ट पे करते हैं न तो यह जो frame है यह अब body जो है लोग जो है एक 102 रुपे पे नया candle बन गया ठीक है अब हमने क्या करना है 102 रुपे पे हमने buying बना लेनी है और यह पता निक्षा लिखा गया 102 रुपे पे हमने buying बना लेनी है ठीक है तो यहां पे हमने buying किया और इसका लो जो है ओपन और लो जो है वो उसका हमारा stop loss होगा target आप अपने हिसाब से उपर book कर लिजे जब आपको दिखे यह एक नया candle एक और form कर दिया और एक और अगर अगर बुलिश ट्रेंड देखे आपको पता लग जाए तो आप उसमें hold करके लंबा बढ़िया profit ले सकते हो main stop loss हो जो हमारा होगा यह stop loss होगा पूरा strict stop loss लगाना है अगर आप technical analysis से काम कर रहे हो तो पूरे technicals को follow करने हो तभी आप पैसा बना सकते हो अधर वाइज अब कभी भी market में पैसा नहीं बना पाओगे तो यह तो होगे 15 minute की बात अगर हम बात करेंगे one hour की ठीक है ना one hour की समझे लिए एक शेयर है जिसका प्राइज है हजार रुपए मैं बात कर रहा हूँ हजार रुपए प्राइज है शेयर का ठीक है हजार रुपए प्राइज है और वन hour के candle हमें लगाया हमें मारु बोजू मिल गया हजार रुपए पे ओपन हुआ यहां पे एक हजार बीस पर अपलोज वह उपर बीस रुपए उपर नीचे दिखा दिया बीस रुपए उपर चला गया अब दिखे इतना बड़ा जो गैप आ गया बड़ा गैप आगया व अब इतना बड़ा अगर आप स्टॉपलोस नहीं दख पाते हो तो आप इसके मिड का स्टॉपलोस रख लेते हो लेकिन वैसे भी अगर एक घंटे का हम केंडल में देखते हैं तो हमें रिलाबिलिटी तो ज्यादा मिलती है लेकिन हम लंबे समय के लिए उसको ज्यादा होल ज़ता है एक मार्केट चलता हुआ आ रहा है चलता हुआ है चलता हुआ है चलता हुआ है यह kandles बन रहे जो मैं alan खिरलों सॉरी जा टा Г यहां पर candle open हुआ और open जहां पर नया candle form हुआ candle form होने के पाद एक बार भी मार्केट उपर की तरफ नहीं दिखाया वहीं से गिरना शुरू हो गया ठीक है ना यह गिरना शुरू हो गया और अगर 15 मिनिट के अंदर आज यहां पर 15 मिनिट खतम हुआ यहां बीच में जितनी ब पर ना है यहां पर open और हाई मोगे अमारा open यहां हुआ और यही हमारा बना उपन और है मोगे तो हमें sell कर देना है वार किन से चिंग करने के बात नीचे हमने जितना जाता है जाने देना है उन्तरूम जो अमरा होगा हाई और स्टॉप लोन तो यह मारूआ хорошо करदा हूं पैटर्न मिलेंगे चार्ट में इस तरह का केंडल है समझ लिजी ये ग्रीन केंडल है तो इस तरह भी हो सकता है समझ लीजी यहां पर नहीं ऊपर मिलेगा ग्रीन केंडल अगर ये रेड केंडल थोड़ी कम होती है और इन दोनों में फुल लाइबिटी होती है ठीक है ना तो होप करता हूँ आपको वीडियो इंट्रेस्टिंग लगी है इन्फोर्मेटिव लगी है तो लाइक करो आपके जो पार्टनर्स आपके जो चहेते हैं जो बाजार में सीखना चाहते हैं क्या है बाजार किस तरह से शेर बाजार में पैसा बनाया जाए तो जरूर मुझे आप यह वीडियो को शेर कर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने को कहो यहाँ पर हम पूरे डेडिकेशन के साथ आपको सिखाते हैं आपको सिखाने का प्रयास करते हैं तो शुक्रिया दोस्तों Thank you so much, thanks for watching this video.